नमस्कार बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है कई महलाओं को योनी मार्ग से सफेद चिपचपा गाढ़ा स्त्राव होने की परिशानी होती है जिसे सामाने भाषा में सफेद पानी जाना, श्वेत प्रदर या लियूकोरिया कहा जाता है वैसे तो अपने शरीर के सभी अंग को साफ स्वच रखने से इस परिशानी से बचा जा सकता है आपको बता दें कि लियूकोरिया के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि अनीमिया या डाइबिटीस से ग्रसत महलाओं में भी योनी से डिस्चार्ज होने लगता है या फिर उन्हें किसी तरह का कोई यूरीन इंफेक्शन हो सकता है वहीं हार्मोनल बदलाव भी खास कर गर्भावस्ता की दौरान जब शरीर में कई तरह से हार्मोन्स में बदलाव होते हैं तब भी इस्त्राव होता है पोशक तत्वों की कमी अगर आपके शरीर में है या फिर जनांगों में सफाई की कमी है तो वहीं बैक्टीरियल और फंगल इंफेक्शन डीस के खास वज़ा बन सकते हैं बता दें कि अगर आप नियमत दो से तीन केला खाएं तो श्वेत प्रदर की समस्या दूर हो सकती है तो वहीं दो ग्राम आवले का पाउडर शहत के साथ दिन में तीन बार चाटने से भी लाब होगा टमाटर का नियमत सेवन करने से भी इस परिशानी में फाइदा मिलता है स्वाटिका या फिटकरी को तवे पर गर्म करके पीस कर रख लें फिर से सुबह और शाम योनी स्थान की सफाई इनी से करें वही आप चार सुपारी पाक एक एक चमच सुबह शाम दूद से सेवन करने से भी सफेद पानी जाने की समस्या में लाब मिलता है उमीद करते हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले